RM ENGLISH CLASSES, RM ENGLISH CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम क्लास ट्वेल्थ यूपी बोर्ड की चौथी कविता पढ़ते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण पोएम है, यहाँ तक कि इंटर में ही नहीं, ये कंपटिशनल पेपर में भी आती है। लिटरेचर में इसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। तो इससे लाइनें दे देती हैं पहचानने के लिए। तो चलिए फिलहाल यूपी बोर्ड क्लास ट्वेल्थ के लिए आज स्टडीज़ का कर लेते हैं। तो कविता का नाम है From An Elegy Written In A Country Churchyard. From an elegy, elegy का मतलब होता है शोक गीत, जो किसी के मृत्यु पर लिखा गया गीत। Written in a country churchyard, country मतलब गाँव के होगा यहाँ, चर्च यार्ड माने होगा कब्रिस्तान, कंट्री में देश या गाँव या देहात ये सब होता है। तो इसकी हिंदी होगी गाँव के एक कब्रिस्तान में लिखा गया शोक गीत से, गाँव के कब्रिस्तान में लिखे गए शोक गीत से। तो एक कब्रिस्तान में कवि जो है गया था गाँव के, तो वहीं उसके मन में विचार आ गया कि क्यों ना ये मृत गाँव के कुछ लोग थे, साधारण पूर्वज लोग थे, वो मर गए थे, तो उनके विचार मन में विचार आ गया क्यों ना इनको हम श्रद्धांजलि देने के लिए एक शोक गीत लिख दें। तो वहीं पर कवि ने गीत लिखा था, इसलिए इसका हो गया गाँव के कब्रिस्तान में लिखे गए शोक गीत से। इस कविता का हिंदी है और पोएम नंबर फोर है। इसके कवि जो है टॉमस ग्रे हैं, इनके नाम में एच साइलेंट रहता है, जो इंग्लैंड के कवि रहते हैं, तो टी एच में नामों में भी साइलेंट रहता है। जैसे एक टेम्स नदी का नाम है T H A M E S, तो उसमें भी क्या है, साइलेंट रहता है एच। क्लियर। तो और जो अमेरिका के वर्ड रहते हैं जैसे थॉमस एल्वा एडिसन, उसमें साइलेंट नहीं रहता। तो चलिए देखते हैं, टॉमस ग्रे हैं, ये 1716 में पैदा हुए थे और 1761 में मर गए थे। ठीक है, 1716 में पैदा हुए थे, 1771 में डेथ इनकी हो गई थी। तो इनको कब्रिस्तान का कवि भी कहा जाता है कि ज़्यादातर रचनाएँ इनको कब, कब्र से रिलेटेड हैं, तो कब्रिस्तान का कवि भी इनको कहा जाता है, संज्ञा दी जाती है। तो अब इस कविता में है क्या, उसको थोड़ा हम संक्षेप में बता दे रहे हैं स्टोरी। तो कविता में ये बताया है कि गांव में कुछ साधारण पूर्वज लोग थे, तो वो बहुत, आ, इलिटरेट थे और खुशी की एक भी किरण नहीं देखे थे, तो बेचारे क्या मर गए। वो वहाँ पर उनकी कब्र बन गए, तो उनके ऊपर ये, उनसे बड़ा कवि का बड़ा लगाव था उनसे, तो उनके ऊपर शोक गीत लिख दिए। शोक गीत के माध्यम से अपने दुखों को व्यक्त कर रहे हैं। जैसे बहुत सी आवाज़ें हो रही हैं, और कभी वहाँ पर शाम के समय खड़ा है कब्रिस्तान में, सब रंभाते हुए पशुओं के झुंड घर जा रहे हैं, घंट, मन, चर्च में घंटियाँ बज रही हैं, स-, किसान घर जा रहा है, लेकिन कभी वहीं पर खड़े होकर दुख व्यक्त कर रहे हैं। सदाबहार पेड़ है वहाँ पर, और चिराबेल के पेड़ हैं वहाँ, उसके नीचे कुछ कब्रें हैं हैं वो नष्ट होती हुई सी कब्रें हैं क्योंकि पुरानी कब्रें हैं, वहाँ पर कभी खड़ा है। और सुबह के समय फिर फिर जो है मुर्गे बोल रहे हैं, शिकारी अपने बाजे के बिगुल को बजा रहा है, तमाम सारी आवाज़ें हो रही हैं, लेकिन सब लोग के ऊपर तो प्रभाव पड़ेगा लेकिन उनके ऊपर प्रभाव नहीं पड़ेगा क्योंकि हमेशा हमेशा के लिए सो रहे हैं। तो कुछ ग्रैंड एंड माइटी पीपल हैं, शानदार और शक्तिशाली लोग हैं, जो धनी लोग हैं, वो लोग उनका मजाक बना रहे हैं। तो कभी उनको भी एक चेतावनी दे रहा है, आप लोगों को इनका मजाक नहीं बनाना चाहिए क्योंकि कब कब्र ही हमारे जीवन यात्रा की अंतिम मंजिल, एक दिन सबको मरकर कब्र तक ही जाना है। तो इस तरह से बहुत ही अच्छी पोएम है और शिक्षाप्रद पोएम है। चलिए देख लेते हैं इस एलिजी को, शोक गीत को, लाइन वाइज लाइन। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली लाइन, पहली लाइन है द कर्फ्यू टोल्स। पहला स्टैंजा की पहली लाइन, कर्फ्यू माने होता है घंटी, गिरजाघर की घंटी। टोल्स माने होता है बजती है। कर्फ्यू मतलब गिरजाघर की घंटी, church of the bell, sorry bell of the church, the bell of the church, गिरजाघर की घंटी। टोल्स मतलब रिंग्स, बजती है। नेल ऑफ पार्टिंग डे, तो नेल ऑफ पार्टिंग डे मतलब दिन की समाप्ति, क्लोज ऑफ द डे. तो हो जाएगा दिन की समाप्ति पर गिरजाघर की घंटियां बजती हैं। कुछ दृश्य है, शाम के समय का दृश्य, दिन का समाप्ति हो गया है और गिरजाघर में घंटियां क्या कर रही हैं, बज रही हैं। द लो, और क्या क्या दृश्य है वहां पर। The lowing herd, lowing herd मतलब होता है रंभाते हुए, लोविंग मीन्स मेकिंग साउंड, आवाज करते हुए, रंभाते हुए। हर्ड माने होता है पशुओं का झुंड। विंड माने हवा, स्लोली माने धीमे धीमे, धीमे धीमे, धीमे धीमे हवा के, के साथ। ओवर द ली माने ली में होता ग्रास लैंड, चरागाह, चरागाह से। तो इसका मतलब होगा the lowing herd wind slowly over the lea, रंभाते हुए पशुओं के झुंड चरागाह से वापस आ रहे हैं। The ploughman, ploughman man तो हलवा, हलवा मतलब वही हल चलाने वाला आदमी, यानी कि किसान, फार्मर। होमवर्ड में घर की तरह, प्लॉट्स, प्लॉट्स माने होता है पैर घसीट कर चलना, तो चल कर आ रहा है वही। His weary way, weary means थका हुआ, वे माने रास्ता, हिज माने अपने। तो पूरे का अर्थ होगा the ploughman homeward plods his weary way, means किसान अपने दिन भर के कार्यों से थक कर घर का रास्ता, अपने घर का रास्ता पकड़कर आ रहा है। प्लॉट्स माने घर पैर को घसीट कर चलना, चल मतलब वो चल कर आ रहा है। तो पूरे का अर्थ होगा the ploughman homeward plods his weary way, मतलब किसान अपने दिन भर के कार्यों से थका हुआ होने के नाते अपने घर की तरफ चलकर आ रहा है। एंड लीव्स द वर्ल्ड, कह रहे हैं कि लीव्स द वर्ल्ड, और वह लीव माने छोड़ना, वह छोड़ दिया है द वर्ल्ड संसार को, टू डार्कनेस अंधकार के लिए, एंड टू मी और मेरे लिए, और वह संसार को अंधकार के लिए और मेरे लिए छोड़ दिया है। अर्थात उस स्थान पर केवल कवि है और कोई नहीं है। कवि के कहने का मतलब ये इस स्थान पर कोई नहीं, सब लोग लीव्स कर दिए, छोड़कर चले गए हैं, केवल एक मैं ही हूँ जो यहाँ पर हूँ, क्योंकि उसको जो है उनकी मृत्यु पर क्या दुख व्यक्त करना है। क्लियर? चलिए एक बार हम फिर से इस, इसको दोहरा दे रहे हैं स्टैंजा को। The curfew tolls the knell of parting day, दिन के समाप्ति पर गिरजाघर की घंटियाँ बज रही हैं। The lowing herd wind slowly over the lea, चरागाह से रंभाते हुए पशुओं के झुंड वापस आ रहे हैं। ठीक है, तो विंड स्लोली मतलब धीमी धीमे हवा के साथ, ऐसे भी कह सकते पूरे कर। तो the lowing herd wind slowly over the lea, तो चरागाह से रंभाते हुए पशुओं के झुंड धीमी हवा के साथ वापस आ रहे हैं। कहने का मतलब ये चरागाह से पशुओं के झुंड वापस आ रहे हैं और धीमी धीमी हवा बह रही है। The ploughman homeward plods his weary way, किसान अपने दिन भर के कार्यों से थका हुआ होकर अपने घर की तरफ का रास्ता पकड़कर आ रहा है, चलकर आ रहा है। And leave the world to darkness and to me, और संसार को अंधकार के लिए और मेरे लिए छोड़ दिया है। अर्थात इस स्थान पर, इस स्थान को सभी छोड़कर चले गए, केवल मैं हूँ और अंधकार है। तो चलिए अगला स्टैंजा देखते हैं। आइए सेकंड स्टैंजा का अध्ययन करते हैं। तो पहले लाइन है सेकंड स्टैंजा कि विनीथ माने होता है अंडर, नीचे, दोज उन रग्ड माने खुरदुरे, रग्ड मीन्स रफ, खुरदुरे, एल्म्स माने होता है चिराबेल का वृक्ष। तो इनका इसका अर्थ होगा बीनीथ those rugged elms, उन खुरदुरे चिराबेल वृक्षों के नीचे। चिराबेल एक प्रकार का जंगली पेड़ होता है। दैट यू, दैट मीन्स जो यू मीन्स होता है, यू माने होता है सदाबहार, एवरग्रीन, you means yew trees, सदाबहार पेड़ की शेड मीन्स होता है छाया। तो बीनीथ those rugged elms, उन खुरदुरे चिराबेल वृक्षों के नीचे, दैट यू ट्रीज शेड, जो सदाबहार पेड़ों की छाया है। वेयर हीप्स द टर्फ, जहाँ पर हीप्स द टर्फ माने होता है, टर्फ में तो होता है सूखी घास या तिनका, हीप्स माने होता है उठना, उठना मतलब वही खड़ी है, जहाँ पर सूखी घासें खड़ी हैं। इन मेनी, कहाँ खड़ी हैं, इन माने में, मेनी कई, मोल्डरिंग माने होता है नष्ट होती हुई सी, मोल्डरिंग मतलब होता है डिस्ट्राइंग, नष्ट होती हुई सी कब्र। क्लियर। हीप मतलब ढेर, और वे कब्रें कैसा लग रही हैं, हीप मीन्स ढेर, मिट्टी का ढेर सी लग रही हैं, हीप मीन्स मिट्टी का ढेर, पाइल ऑफ डस्ट। तो कह रहे हैं कि where heaps the turf in many a mouldering, जहाँ पर कई नष्ट होती हुई सी मतलब मोल्डरिंग मतलब डिस्ट्रॉइंग ग्रेव, तो नष्ट होती हुई सी कब्रें हैं, और जहाँ पर कई नष्ट होती हुई सी कब्रें हैं और उस पर क्या है, इन माने में पे, उस पर जो है हीप्स द टर्फ, सूखी घासें खड़ी हैं।
और वे जो है कब्रें कैसा लग रही हैं, मिट्टी का ढेर सी लग रही हैं। क्यों? क्योंकि देखिए कब्र पुरानी हो गई है, वो खंडहर टाइप हो गई है, पुराना हो जाएंगे तो नष्ट होती उसी कब्रें हैं। और उसके बाद उस पर जैसे होता क्या है, बरसात में जो है अगर घास फूस जम जाते हैं तो बरसात का मौसम जब ख़त्म हो जाएगा तो पानी का, पानी नहीं पाएंगे घास फूस, तो सूखने लगते हैं। तो ऐसे आप देखें कभी कभी घरों के ऊपर कुछ लोगों के और कब्रों के ऊपर तो इस तरह से घासें बाद में सूख जाते हैं, तो वही कंडीशन बताया जा रहा है। Clear? Where heaps the turf in many a mouldering heap, मतलब जहाँ पर कई नष्ट होती हुई सी कब्रें हैं और वह कब्रें मिट्टी का ढेर सी लगती हैं और उस पर सूखी घासें खड़ी हैं। Clear? Each in his narrow cell, each माने प्रत्येक, in his narrow cell, narrow माने होता है संकुचित, नाट ब्राड जो हो, ब्राड ना हो, संकुचित। सेल माने होता है यहाँ कब, कब्र होगा। क्लियर? सेल मीन्स यहाँ ग्रेव होगा, सेल मीन्स कोशिका भी होता है तो यहाँ, लेकिन सेल मीन्स क्या होगा, कब्र, ग्रेव। वहाँ अपने प्रत्येक संकुचित कब्र में फार एवर माने हमेशा के लिए, लेड माने लेटे हुए हैं, मतलब दफना दिए गए हैं, लेटा दिए गए हैं। तो वहां पर अपने प्रत्येक संकुचित कब्र में हमेशा के लिए लेटे हुए, कौन लेटे हुए? The rude forefather. Rude means होता है असभ्य, असभ्य या वैसे रूड माने होता है, आप यहाँ साधारण भी कर सकते हैं, सिंपल। फोर फादर्स माने होगा पूर्वज, एंसेस्टर्स, तो रूड फोर फादर्स मतलब यहाँ होगा साधारण पूर्वज। Clear? Of the Hamlet, Hamlet इस गांव का नाम है, वैसे ये भले छोटे से है, आप मीनिंग में देखेंगे तो ये बड़े से दिया है। हैमलेट मतलब गांव का नाम है, वैसे हैमलेट की हिंदी होती है पूर्वा, एक मतलब गांव का कोई एक इलाका होता है, छोटा सा एरिया होता है, उसको हम कहते हैं हैमलेट। स्मॉल विलेज इसका हिंदी आप किताब में मिलेगा, इसका हिंदी इसमें एक छोटा सा गाँव जिसको पूर्वा कहते हैं, किस कौन पूर्वा में रह रहे हो। क्लियर? वही स्लीप माने सो रहे हैं, तो, तो कह रहे हैं कि तो हैमलेट गांव का भी नाम है इसमें, इसमें गांव के नाम के लिए, तो हैमलेट गांव के साधारण पूर्वज लोग क्या कर रहे हैं, सो रहे हैं। क्लियर? हैमलेट गांव के, उसको नाम हैमलेट दिया है, ठीक है, जो गांव है, तो हैमलेट गांव के साधारण पूर्वज क्या कर रहे हैं, सो रहे हैं। तो चलिए इस चारों लाइन को हम फिर से बता दे रहे हैं स्टैंजा को, यहीं तक स्टैंजा है, चार चार लाइन का स्टैंजा है, पांच स्टैंजा में है कविता। तो बीनीथ those ragged elms, उन खुरदुरे चिरावेल वृक्षों के नीचे, that yew, yew trees shade, जो सदाबहार पेड़ों की छाया है, where heaps the turf in many a mouldering heap, जहां पर कई नष्ट होती हुई सी कब्रों, अ, कब्रें हैं और उन पर सूखी घासें खड़ी हैं जो मिट्टी का ढेर सी लगती हैं। Each in his narrow cell, वहाँ अपने प्रत्येक संकुचित कब्र में, for ever let the rude forefathers of Hamlet sleep, Hamlet गांव के साधारण पूर्वज लोग हमेशा हमेशा के लिए लेटे हुए क्या कर रहे हैं, सो रहे हैं, क्योंकि उसमें कब्र में लेटा दिए, हमेशा के लिए सो गए हैं।
समझ में आया? चलिए अगले तीसरा स्टैंजा देखते हैं। बहुत ज़बरदस्ती स्टैंजा है, इसमें बहुत सी आवाज़ें होंगी, लेकिन फिर भी बेचारे नहीं उठ पाएंगे, सब तो जीवित लोग उठेंगे। The breezy call, the breezy call माने होता है, ब्रीजी मतलब होता है शीतल सुगंधित हवा, ठीक है, ठीक है, ब्रीजी मतलब हल्की हवाती हुई आग को ब्रीज कहते हैं, उसी से ब्रीजी बना है। कॉल मतलब पुकार, आप, ठीक है, इंसेंस, तो ब्रीजी कॉल मतलब हवा की पुकार, ब्रीज मीन्स यहाँ विंड होगा, हवा जो हल्की हल्की बात है। इंसेंस माने होता है सुगंधित, ब्रीदिंग माने क्या होता है, ब्रीदिंग माने सांस लेना, सांस लेना का मतलब सांस लेते हैं तो हवा निकलती है, तो वही हवा से ही इसका भी मतलब होगा। तो मार्न माने क्या होगा, मॉर्निंग, सुबह। तो, तो breezy call of incense breathing morn, शीतल सुगंधित हवा की पुकार, ठीक है, breezy call of incense breathing morn, incense breathing morn मतलब वही शीतल सुगंधित हवा, क्लियर। तो the breezy call of incense breathing morn पूरे का अर्थ होगा सुबह की शीतल सुगंधित हवा की पुकार। जैसे सुबह होता है ना तो हल्का सा शीतल सुगंधित हवा बहती है ना, अच्छी हवा, मंद मंद चलने वाली हवा को वही शीतल सुगंधित हवा कहा गया, ठीक है। तो इंसेंस ब्रीदिंग मॉर्न, ब्रीदिंग मतलब वही सुबह की मंद पवन, क्लियर, जो होती है उसी मंद पवन की पुकार, क्लियर। तो सुबह चलने वाली शीतल सुगंधित हवा की पुकार। The swallow twittering, swallow माने क्या, अबाबिल पक्षी होता है, मेल स्पैरो होता है अबाबिल पक्षी। ट्विटरिंग माने चर्पिंग, चहचहाना। From the straw built shed, straw मतलब तिनका, विल्ट माने बना हुआ, शेड माने होता है, वैसे तो छप्पर होता है, वो सारा होता है, लेकिन यहाँ शेड माने नेस्ट होगा, घोंसला होगा, क्योंकि चिड़ियों का छप्पर का मतलब क्या, घोंसला, जिसमें वो रहती है। तो तिनके से बना हुआ घोंसला, स्ट्रा विल्ट शेड मतलब। तो द कॉक्स श्रिल क्लैरियन, मुर्गे का श्रिल माने होता है तेज आवाज में, क्लैरियन मतलब होता है वही श्रिल क्लैरियन, क्लैरियन मतलब साउंड, आवाज, श्रिल माने होता है तेज, लाउड। मुर्गे का तेज आवाज में चिल्लाना, क्लियर, मुर्गे का तेज आवाज में चिल्लाना, मुर्गे की आवाज को बाग देना कहते हैं, सी आर ओ डब्ल्यू, क्रोमिस्कावा भी होता है और बाग देना भी होता है, क्लियर। और तो काक श्रिल क्लैरियन मतलब मुर्गे के तेज आवाज में बाग देना या चिल्लाना, कुकड़ू करना। Are the echoing horn, echoing मतलब होता है, इको मीन्स गूंजना, रिसाउंड, रिसाउंडिंग। हार्न माने होता है, उसे भोपू होता है, भोपू मतलब यहाँ बिगुल से है, ठीक है, बिगुल एक प्रकार का शिकारियों का बाजा होता है, क्लियर। और are the echoing horn, horn मतलब यह band of hunter are bugle, clear, शिकारियों का बाजा की प्रतिध्वनि, इकोइंग हार्न मतलब शिकारियों के बाजे की प्रतिध्वनि, हार्न में शिकारियों का बाजा हो गया जिसको बिगुल कहते हैं।
No more shall rouse them, उन्हें नो मोर मतलब अब नहीं, shall rouse them, rouse means जगाना, अवेक, देम उन्हें, उन्हें जगा नहीं सकेंगे, राउज मीन्स जगाना या उठाना। From their lowly bed, lowly bed माने होता है शाश्वत बिस्तर, शाश्वत बिस्तर का मतलब वही उनके कब्र जो है उसी को शाश्वत मतलब कब्र में लेटे हुए हैं, मतलब उस शाश्वत बिस्तर पर लेट गया, ऐसे बिस्तर पे कभी उठने वाले नहीं है, उन्हें उनके शाश्वत बिस्तर से अब जगा नहीं पाएँगे। नो मोर मतलब अब और अधिक नहीं, मतलब अब नहीं, नो मोर की हिंदी होती है नहीं, उनको उनके शाश्वत बिस्तर से जगा नहीं पाएँगे। तो चलिए इस तीसरे स्टैंजा को एक बार फिर से रिवाइज कर दे रहे हैं, अच्छे से समझ में आ जाए और आपको main main point. The breezy call of incense breathing morn, सुबह की शीतल सुगंधित हवा की पुकार। कहने का मतलब यह कवि का सुबह शीतल सुगंधित हवा बह रही है, ठीक। The swallow twittering from the straw built shed, तिनके से बने हुए घोंसलों से अवाबिल पक्षी का चहचहाना, अर्थात सुबह का समय है और हवा बह रही, शीतल सुगंधित हवा बह रही है। तिनके के घोंसले से, सॉरी, तिनके के बने हुए घोंसले से अवाबिल पक्षी क्या कर रहे हैं, चहचहा रहे हैं। और क्या क्या आवाजें वहां हो रहे हैं, द कॉक श्रिल क्लैरियन, मुर्गे का तेज आवाज, अर्थात मुर्गा तेज आवाज में क्या कर रहे हैं, बाग दे रहा है, बोल रहा है, कुकड़ू कर रहा है। आर द इकोइंग हॉर्न, अथवा क्या शिकारी, शिकारी के बाजे की प्रतिध्वनि होना, अर्थात शिकारी भी अपना बाजा क्या कर रहा है, बजा रहा है, बिगुल बजा रहा है ताकि और शिकारी इकट्ठा हो जाए और वो अपने शिकार पर जाए। No more shall rouse them, कह रहे हैं कि ये सभी चीजें उन्हें जगा नहीं सकेंगी, फ्रॉम their lowly bed, उनके शाश्वत बिस्तर से। इतनी सारी आवाजें हो रही हैं, जीवित व्यक्ति पर इनका तो असर पड़ेगा, लेकिन इन मृत व्यक्ति जो कब्र में हमेशा के लिए लेट गए हैं, परमानेंट बेड पर लेट गए हैं, शाश्वत बिस्तर पे, वो कभी-कभी कभी उठने वाले नहीं है। इस बात का कवि को क्या है, दुख है। समझ में आया? तो चलिए देख लेते हैं आगे। Let not ambition mock their useful toil, let not ambition, let माने चाहिए, not means नहीं, एम्बिशन माने होता है महत्वाकांक्षा, महत्वाकांक्षा का मतलब यहाँ महत्वाकांक्षी व्यक्तियों से है, एम्बिशन मीन्स एम्बिशियस पीपुल यहाँ होगा, महत्वाकांक्षी लोगों को। लेट माने चाहिए, शुड not means नहीं। मार्क माने होता है मजाक बनाना, make fun. Their useful toil, उनके यूजफुल माने उपयोगी, टॉयल मीन्स होता है हार्डवर्क, कठिन परिश्रम। तो कहने का मतलब महत्वाकांक्षी व्यक्तियों को उनके उपयोगी कठिन परिश्रम का मजाक नहीं बनाना चाहिए। क्लियर? मजाक नहीं बनाना चाहिए, हंसी नहीं उड़ाना चाहिए। देयर होमली जॉय, उनके साधारण आनंदों का, होमली जॉय माने सिंपल जॉय, सिंपल एंटरटेनमेंट, और उनके साधारण आनंदों का मजाक नहीं बनाना चाहिए। एंड डिस्टनी ऑब्सक्योर, डिस्टनी माने होता है अस्पष्ट, अनक्लियर, ऑब्सक्योर माने फेट, भाग्य, सॉरी डिस्टनी मीन्स फेट होगा भाग्य, और ऑब्सक्योर माने अस्पष्ट। क्लियर? ऑब्सक्योर मतलब unclear, destiny means fate, luck. And destiny obscure, destiny obscure मतलब अस्पष्ट भाग्य, और उनके अस्पष्ट भाग्य का भी मजाक नहीं बनाना चाहिए। नार ग्रैंजियर, ग्रैंजियर मतलब होता है शान, शान का मतलब है शानदार व्यक्तियों को, ग्रैंड पीपल, ग्रैंजियर माने। क्लियर?
न ही शानदार व्यक्तियों को हियर माने सुनना चाहिए with a disdainful smile. Disdainful माने होता है इंसल्टिंग, अपमानजनक, स्माइल माने मुस्कान। न ही शानदार व्यक्तियों को अपमानजनक ढंग से अपमानजनक मुस्कान के साथ जो है सुनना चाहिए। क्या सुनना चाहिए? द शार्ट, शार्ट मीन्स छोटा, छोटा सा यानी थोड़ा छोटा, एंड सिंपल साधारण, एनल्स माने होगा यहाँ हिस्ट्री, इतिहास वृत्ति, इतिहास का जो बातें होती हैं उसको एनल्स कहते हैं, यहाँ हिस्ट्री से मतलब है। आप द पुअर, गरीब लोगों, गरीब लोगों के छोटे और साधारण इतिहास को, जीवन का इतिहास, उसको एनल्स कहेंगे, ठीक है। तो करेंगे ना ही शानदार और शानदार व्यक्तियों को आ, गरीबों के छोटे और साधारण इतिहास को अपमानजनक मुस्कान के साथ सुनना चाहिए। चलिए फिर से रिपीट कर दे रहे हैं स्टैंजा को। Let not ambition mock their useful toil. कभी कह रहा है कि महत्वाकांक्षी व्यक्तियों को उनके उपयोगी कठिन परिश्रम का मजाक नहीं बनाना चाहिए या हंसी नहीं उड़ाना चाहिए। Their homely joys and destiny obscure, उनके साधारण आनंदों और अस्पष्ट भाग्य का भी मजाक नहीं बनाना चाहिए। तो दोनों लाइन के एक साथ अर्थ लेंगे। महत्वाकांक्षी व्यक्तियों को उनके उपयोगी कठिन परिश्रम का, उनके साधारण आनंदों का और अस्पष्ट भाग्य का मजाक नहीं बनाना चाहिए। अगली है लाइन, नार ग्रैंडियर, ना ही शानदार व्यक्तियों को hear with a disdainful smile, अपमानजनक मुस्कान के साथ सुनना चाहिए। The short and simple annals of the poor, गरीब लोगों के छोटे और साधारण इतिहास को। तो दोनों का लाइन नार से लेके पुअर तक का, nor grandeur hear with a disdainful smile the short and simple annals of the poor, ना ही शानदार व्यक्तियों को गरीब लोगों के छोटे और साधारण इतिहास को घृणापूर्ण मुस्कान के साथ सुनना चाहिए। चलिए अगली, अगला स्टैंजा देखते हैं। The boast of heraldry, the boast of heraldry मतलब बोस्ट माने होता है सेखी बघारने वाले या डींग हाँकने वाले, क्लियर। हेराल्ड्री माने होता है उच्च कुल में जन्म लेने, जन्म लेना, pride in noble birth, clear इसका मतलब। तो द बोस्ट ऑफ हेराल्ड्री माने उच्च कुल में जन्म लेने का घमंड करने वाले, बोस्ट मीन्स घमंड करने वाले, डींग हाँकने वाले, तो उच्च कुल में जन्म लेने का घमंड करने वाले। द पाम्प ऑफ पावर, शक्ति का प्रदर्शन करने वाले, पाम्प मीन्स शो, दिखावा, दिखावा करना, और शक्ति का दिखावा करने वाले। एंड ऑल, और वे सभी, दैट ब्यूटी, जो ब्यूटी माने ब्यूटीफुल पर्सन होते हैं, सुंदर लोग होते हैं, अपनी सुंदरता का जो घमंड करते हैं, और वे सभी जो सुंदर होकर अपनी सुंदरता का घमंड करते हैं, ऐसे घम-, सुंदरता का घमंड करने वाले, क्लियर। ऑल माने सभी, दैट, और वे सभी भी कह रहे हैं कि दैट वेल्थ, जो कभी वेल्थ माने धन, एवर, एवर कभी गेव मीन्स दिया, जिनको कभी धन दे दिया जाता उनके पूर्वजों से, उनके पिता से, ठीक है, ग्रैंडफादर से, और वे सभी जिनको कभी धन दे दिया जा गया रहता है, विरासत में जिनको धन दे दिया रहता है, गया रहता है। अवेट्स, अवेट्स माने इंतजार करना, वेट्स फॉर, अवेट्स माने उनको भी इंतजार रहता है, एलाइक माने समान रूप से। द इनइवाइटेबल आवर, इनइवाइटेबल माने आवर, इनइवाइटेबल मतलब अपरिहार्य, जिसको टाला ना जा सके, अनएवाइडेबल। आवर माने होता है टाइम, समय, अपरिहार्य घंटा अर्थात मृत्यु का समय, टाइम ऑफ डेथ, इनइवाइटेबल मतलब जो आ जाएगा तो उसको कोई टाल नहीं सकता, ऐसा घंटा यानी कि मृत्यु का घंटा, मृत्यु का समय। तो कह रहे हैं कि मृत्यु का समय उनकी भी अनिवार्य रूप से क्या करता है, प्रतीक्षा करता है। जब मृत्यु आ जाएगी तो उनको भी मृत्यु छोड़ेगा नहीं। द पथ ऑफ ग्लोरी, वैभव के रास्ते, ग्लोरी माने वैभव, शान, डिग्निटी, पथ मीन्स पाथ मीन्स होता है वेज, रास्ता। वैभव के रास्ते लीड माने ले जाते हैं, कैरी, बट माने यहाँ सिर्फ होगा, केवल, only. To the grave, grave means कब्र, कब्र तक। वैभव के रास्ते भी सिर्फ कहाँ तक ले जाते हैं, कब्र तक भी ले जाते हैं। मतलब आदमी जिंदगी में चाहे जितना ठाट बाट लगा ले, कुछ भी कर ले, सांस रह ले, लेकिन अंत में वो भी कब्र तक ही जाएगा। कहने का मतलब कवि की है, कब्र ही हमारे जीवन यात्रा की अंतिम मंजिल है। तो चलिए फिर से देख लेते हैं लास्ट स्टैंजा को, रिवाइज कर दे रहे हैं। द बोस्ट ऑफ हेराल्ड्री माने उच्च, कवि कह रहा है कि उच्च कुल में घमंड लेने वाले, अर्थात कुछ लोग ऐसे होते हैं जो उच्च कुल में जन्म लेने का क्या करते हैं, घमंड करते हैं। द पाम्प ऑफ पावर, शक्ति का प्रदर्शन करने वाले, अर्थात कुछ लोग अपनी शक्ति का क्या करते हैं, घमंड करते हैं। द ऑल एंड ऑल, और वे सभी दैट ब्यूटी, जो सुंदर होते हैं। तो कहने का मतलब और वे सभी लोग भी जो सुंदर होते हैं अपने सुंदरता का क्या करते हैं, घमंड करते हैं, ऐसे घमंड, सुंदरता का घमंड करने वाले। ऑल और वे सभी दैट वेल्थ एवर गिव, जिनको कभी धन दे दिया गया रहता है, तो ऐसे धन का घमंड करने वाले। Awaits like the inevitable hour, भी मृत्यु के समय की क्या करते हैं, प्रतीक्षा करते हैं, अर्थात मृत्यु का समय इनकी भी समान रूप से क्या करते हैं, लाइक मीन्स सिमिलर, समान रूप से क्या करते हैं, मृत्यु की, मृत्यु का समय उनकी भी समान रूप से क्या करता है, प्रतीक्षा करते हैं, करती है। The path of glory lead but to the grave, वैभव के रास्ते सिर्फ कब्र तक ही ले जाते हैं, वैभव के रास्ते भी सिर्फ कब्र तक ही ले जाते हैं, अर्थात कब्र ही हमारे जीवन यात्रा की अंतिम मंजिल है। तो इस तरह से कविता समाप्त हुई। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन रखिए, क्योंकि ऐसे ही आपको सारी कविताओं की जो है वीडियो मिलने वाली है और उसके बाद आपको एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा, एग्जाम से पहले महत्वपूर्ण क्वेश्चन भी मिलेंगे, तो इसलिए चैनल से जुड़े रहें और सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों को बताते दीजिए, अच्छे से सब लोग तैयारी करते रहें और कमेंट करके हमको ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसा लगा, क्योंकि आप लोग कमेंट करेंगे तब हम वो हमारे लिए मोटिवेशन होंगे और अच्छे वीडियो बनाने के लिए, तो इसलिए कमेंट आप लोग ज़रूर कर दिया करिए कैसा लगा। तो thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।